मैंने लौकी निकाली थी, उसको छील भी लिया था, पर वो अंदर से ऐसी निकली है। काली, इसमें सफ़ेद सफ़ेद दिख रही है, पर ये काली काली है तो ये कह रहे हैं ख़राब हो गई है, मत बना। और एक तो बिल्कुल ही काली है, ये देखो, ऐसी निकली है।
दो दो हफ्ता नहीं बनाओगी तो ऐसी होगी।
क्या?
दो दो हफ्ते नहीं बनाओगी तो
खुद ही तो कहा था, आज सर्दी है बच्चों को तो कल बना लेना, सोना को सर
तो मैंने बनाने के लिए कब कही तुमसे आज कही थी मैंने नहीं कही।
तो आप फिर फिर क्यों कह रहे हो दो दो हफ़्ते नहीं बनाती है? देख रहे हो आप लोग, खुद ही मना करते हैं कि आज ठंडी है, ये मत बना वो।
तो मैंने बनाने के लिए थोड़ी नहीं फेंकने के लिए कह रहा हूँ मैं तो।
अभी कहा नहीं आपने कि एक एक हफ, दो दो हफ़्ते बनाती नहीं है।
दो दो हफ्ते नहीं बनाई तो खराब नहीं होगी।
देख रहे हो आप ही लोग, ऑन कैमरा भी शुरू हो जाते हैं। फिर कहते हैं मेरी चुगली करती हो। ए? वो तो ठीक है, मैं चुगलखोर हूँ तो ठीक है, कोई बात नहीं है। तो सब्ज़ी का डिसाइड कर रही हूँ, टमाटर आलू की बोल रहे हैं तो मैंने बोला ठीक है टमाटर आलू बना लेते, वैसे भी कल संडे है, शनिवार को ये ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ, शाम से कर रही हूँ। देखो ये वाला सूट पहना मैंने, काला वाला। टीवी देख रहे हैं बच्चे गए ट्यूशन, सात बज रहे हैं, चलो देखती हूँ क्या बनाती हूँ, आलू ही देखते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग और आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत है। राम राम जी, कैसे हैं आप ज़रूर बताना। यहाँ पे मैंने मोटे मोटे आलू काट लिए हैं, उनको फ्राई कर लिया और छील लिए, तैयारी कर ली, सब कुछ लहसुन प्याज सब कर लिया। तब मैंने कैमरे को ऑन किया। तबीयत ठीक नहीं थी, मौसम चल रहा है अभी घर घर है वही है, कोई ख़ास नहीं। फिर मैंने बोला काम कर रही हूँ तो वीडियो भी बना लूँ। और कल के लिए बहुत बहुत थैंक यू, आप लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा समझाया, बोला, पर मैं भी बहुत ज़्यादा समझाती हूँ, मतलब खुद को मोटिवेट करती हूँ, पर होता है ना कि कभी-कभी लगता है तो इस इस <clears throat> कुछ वैसे कमेंट भी आए कि तुम में सब्र नहीं है, ये है वो है, लालची हो, ऐसा है वैसा है, तो जो भी है ठीक है, अच्छा है, कोई बात नहीं, अच्छे बुरे का लोग होते ही होते हैं। लालची तो देखिए सबको ही होता है, सब चाहते हैं हमारे भी इतने हो, ये हो वो हो, ऐसा कोई नहीं है जो लालची नहीं हो। पर मेरे हस्बैंड ही बोलते हैं कि हाँ तू है, मतलब ठीक है करती जा, तो बाहर वालों से क्या वो कहें, वो भी बोलते हैं, मतलब मैं टेंशन में आ जाती हूँ। पर कितना सब्र करें आप लोग भी बताइए, बहुत ज़्यादा सब्र हो जाता है तो दिमाग तो ख़राब होता ही है। उस बात को वहीं ख़त्म करते हैं। आलू सोयाबीन दोनों को मैंने फ्राई कर लिया। एक बार मैंने आलू फ्राई नहीं किया तो, तो आपके कमेंट आए थे प्रीति आलू भी फ्राई कर लिया करो, तो मैंने दोनों चीज़ें करी है। लहसुन प्याज अदरक का पेस्ट बना लिया, मिक्सी में पीस लिया था दरदरा, फिर उसको भूंज लिया है। और पीछे से बैकग्राउंड से बहुत सारी आवाज़ें आ रही होंगी तो प्लीज़ इग्नोर करना, क्योंकि गलियों में बेचने आते ही रहते हैं। मैंने इसमें सारे मसाले डाले, मसाले में सोयाबीन आलू को थोड़ी देर छोड़ा, जितना मुझे पानी चाहिए था उतना मैंने पानी दिया। इसके बाद मुझमें हिम्मत नहीं थी कि मैं वीडियो बना सकूँ, सर फटा जा रहा था। ये सब्ज़ी लास्ट में कैसी बनी दिन में बता दूँगी, पर स्वादिष्ट बहुत बनी थी। देखिए कढ़ाई थोड़ी बहुत ही खा ली है। फिर इसके बाद रोटी सेक के, ज़्यादा नहीं थोड़ी बहुत सेक के बंद कर दी। साढ़े नौ बज रहे हैं, मेरा खाना बन गया था। छत का गेट बाहर का गेट और रसोई साफ़ करना, ये सब कर लिया था, क्योंकि सुबह है संडे तो फिर वो लेट उठेंगे सभी लोग तो रात को ही अपना सारा निपटा के छोड़ दो तो वही सही रहता है। देखिए जान वो जान और उसकी अगर आप सेफ्टी करना चाहते हो तो रात में ये सब काम तो करना ही पड़ेगा। उजरिया रात है मतलब उजाले वाली रात है, क्योंकि अब शादी वगैरह चल रही है ना तो इस वजह से छत के दो कपड़े पड़े थे वो उठाए, छत के बाथरूम के सब गेट बंद किए, क्योंकि आंधी वगैरह आए तो धाड़ धाड़ बजे और छत से पीछे से खुला है, कोई भी घुस सकता है, तो इसलिए मैंने छत वगैरह के गेट वगैरह सारे बंद कर दिए। कपड़े उठा के टप में सीढ़ियों पे रख दिए हैं, इनको सुबह लूँगी और और फिर बस जाके टीवी देखेंगे, अंदर लेटे रहते हैं अपना सारा देखिए गेट वगैरह सारा चेक कर लिए, बाहर भी नहीं बैठी मैंने किसी से फ़ोन वगैरह पे कुछ भी बात नहीं की। और ये देखो गेट को बंद किया, जीने की लाइट को ऑफ़ किया, कमरे में जाऊंगी, कमरे की लाइट बंद करके ऑल आउट वगैरह चालू करके सब लोग हम लेट जाएंगे। सुबह ही देखिए सारा रसोई साफ़ है, कटोरी में बस रखी है, पानी पी के वंशु ने रख दी होगी। रसोई की लाइट को ऑफ़ किया, सारी मतलब लाइट वगैरह बंद कर दी, पर्दे खींच दिए, क्योंकि बाहर से ना छोटे छोटे से कीड़े आते हैं। आ, कमरे की ज़ीरो बाट का बल्ब जलता है और ऑल आउट जला देते हैं। टीवी देखे, जितनी देर टीवी देखेंगे बस उतनी देर फिर अपने अपने सो जाते हैं। टीवी थोड़ी बहुत देर देखते हैं जितना मोबाइल में नेट होता है, क्योंकि रिचार्ज करा नहीं रखा और मोबाइल से वाईफाई है नहीं तो मोबाइल से ही। तो गुड मॉर्निंग, ये है सुबह का समय, उठ गए थे, चाय बनने रख दी। ये अपना जिस दिन छुट्टी होता है सबसे पहले सेविंग करते हैं, अपने नहाने धोने का करते हैं। यहाँ पे देखिए वंशु लगी हुई हैं, कमरे में हो गया है, बिस्तर वगैरह सब उठा दिया है, फिर चाय बनने के लिए रख दी है, ट्राईपोड पे ये सेट करेंगे। आ, और हम ये नहा लेंगे तब तक मेरी चाय भी बन जाए। धूप बहुत मस्त वाली निकली है, अच्छी वाली निकली है, तो धूप में ये थोड़ी बहुत देर बैठे, थोड़ी बहुत देर के संडे को इतना काम लेट हो जाता है बहुत ज़्यादा। हम भी थोड़ा आलकस कर जाते हैं इनके साथ बैठना उठना बातचीत ऐसे, क्योंकि रोज़ रोज़ तो आ, होता नहीं, चले जाते, इतवार वाला ही दिन होता है तो थोड़ा बातचीत करने में ऐसे काम लेट हो जाता है। दो तीन गिलास धो लिए हैं, देखो अभी सुबह सुबह एक बार चाय बनी थी और कितने सारे हो गए हैं। और मुझे इतनी ठंड लग रही थी, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी, क्योंकि थोड़ा थोड़ा वैसे था ना, सर्दी अर्दी सब ऐसे लग रहा था, बुखार सा था शरीर में। तो चाय बनाई मैंने, चाय बढ़िया इलायची अदरक डाल के चाय बना के फिर काम धंधे में लग जाएँगे। काम सब्जी देखिए मेरी रखी है और अभी ये बोले कुछ प्रीति अच्छा सा बना ले, कुछ अच्छा। पिछली बार को मैंने आपको पता है वो चिल्ली पटेटो के जैसे बनाया था, वो बहुत टेस्टी बना था, तो वही कह रहे थे। मैंने बोला ठीक है मैं बना लूँगी। रोज़ रोज़ ये नहीं कहते हैं, ज़्यादा ही मन हो वैसे खाने का तभी कहते हैं। स्लिप पे सब पे कपड़ा मार दूँगी। साबुन पता है आप लोगों ने कल बताया नहीं, रिन साबुन घड़ी साबुन अब अच्छे नहीं आ रहे हैं ना, मतलब मट्टी जैसा निकलता है सफ़ेद सफ़ेद सा। यहाँ पे मैंने ये साफ़ करके चाय को छान के लिया, ये वंशु ने बनाया जो आप लोगों को दिखा रहे, बोतल का बनाया है और वो गिर भी गया। सोना उस पर लगी है, बेड साफ़ है, ये अपना कपड़े वगैरह पहन के नहा धो के उस पर बैठेंगे। बच वंशु के लिए भी पानी गर्म होने के लिए रख दूँगी, वंशु के बाल वगैरह धोने, शैम्पू करने, तो ये आ गए हैं और चाय पीने, हम दोनों चाय पीने लगे। ये थोड़ी सी चाय लेते हैं, टाइम आपको पता चल ही रहा है। और ये आज का आज का शनिवार से व्लॉग स्टार्ट किया और आज का और आज ही वे वीडियो डाल दूँगी। ये कम चाय पीते हैं पर बढ़िया चाय हो, कम हो वही पीते हैं। चाय वगैरह पी, पूछ रही थी क्या बनाऊँ क्या नहीं बनाऊँ, तो मैंने आपको बता ही दिया क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है। और मुझे चप्पल मेरे पास नहीं है, जूते पहन पहन के जा रही हूँ, कीचड़ हो गया उनमें सब ख़राब हो गई हैं। देखो वो फूल रखने के चक्कर में सारी चीज़ें गिरा दी, तो मैं वही कह रही थी एक चीज़ रखने में सारी चीज़ें गिरा देते हैं, एक चीज़ बनाएँगे।
तो गाइस मैंने मम्मी के लिए गिफ्ट बनाया था, चलो दिखाती हूँ। पर उसकी बनाने की वीडियो नहीं दिखाई है मैंने। वो जिसके ये ऊपर सॉरी उल्टा दिख रहा है ना इस पे, ये ना ये बनाया है मैंने, उसके ऊपर फूल गिर गया। उसके बाद मम्मी क्या रास्ते में बना रही, चलो देखते हैं। मम्मी नाश्ते में क्या बना रही हो?
पहले वाली डिलीट मत करना।
कहाँ क्या बना रही हो नाश्ते में?
कुछ नहीं। अच्छा फिल्टर लगा के वीडियो बना रही हो उस पे?
कुछ नहीं। हाँ। हम्म,
आ, मैं बना रही हूँ आलू फ्राई करके चिली पटेटो बनते उस दिन बनाए थे वो कम पड़ गए थे और अच्छे बने थे, तो इन्होंने बोला वही बना दे। और पापा इनके चप्पल ले रहे, मेरे लिए भी लिए। दिखा क्या बाहर
दिखाती, चलो छुप छुप के।
हाँ
ये रे हो रहे पापा चप्पल ले रहे हैं। मम्मी की चप्पल ये ये ली है मम्मी की चप्पल, रेड कलर की, अच्छी लग रही है ना। मैं वो मम्मी इसकी साइज कभी मिलती ही नहीं है।
वो उठा के रखो, फूल गिर गए जो।
फूल गिर गए। ओके चलो इसी बात पे बाय बाय। भैया पानी गर्म हो रहा है, मेरे को नहाना है इसलिए।
ला दे दो फ़ोन।
यार।
टेढ़ी निकल रही ये नहीं सही है, जैसे कैसी लप लप हो रही है।
ना ना ये नहीं चाहिए। देख ले एक बार पहन के आ जाता ये ले ले। जो बैठ जाएँगी बैठेंगी नहीं ये सही है।
नहीं पर ये देखना अच्छी है।
दिखा।
ये पचास वाली वो सौ वाली।
ये सौ वाली है।
हाँ
अब आ रही है तो यही ले लो फिर। देख लो सौ वाली मोर देख लो बढ़िया हो तो।
है मगर छोटी है वो वो बड़ा साइज़ है।
लंबाई नहीं है। ये तो बच्चों की है।
वो सब छोटे साइज़ है।
वैसे इससे अच्छी लग रही है।
ये भी अच्छी है देख लो डबल कर लेती है डबल भाई बहुत चलती है।
डबल की है पर चले तब ना यार। आ तो नहीं रही पैर में।
हाँ तो नहीं पहनो एक बड़ा ही साइज़ ये
थोड़ी छोटी है चप्पल तो
चलेंगे।
अभी नहीं है भाई साहब।
तो ये ले ले।
पहनने तो थोड़ा खुल जाएगी।
ये वाला देखो आगे देखिए।
वो तो निकाल रहे हैं ना।
तो ये तो है।
अरे मुझे नहीं मालूम है मैं नहीं जानता इनके बारे में। वो तो मेरे लिए लेके आती है मुझे मुझसे कह रही देख ले।
आपने वंशु की आगे क्लिप लगी है, वो इंस्टाग्राम से बनाई है, फ़िल्टर लगा के आप लोग कमेंट करें, उससे पहले बना दे, बता दे रही हूँ, उनका मन था तो बना लिया। यहाँ पे देखिए मैंने आलू को काट लिया, उसमें अरारोट मिलाया है, सोयाबीन भिगो के रख दी है और इधर मेरे ये बनते रहेंगे। इधर थोड़े से ये रह गए थे, इनको मैंने पतला पतला कर लिया जो कि जल्दी से ये हो, वैसे हो जाए। आप चाहें तो इनको एक सीटी लगा सकते, फिर वो अच्छे से करारे नहीं होते, तो इस वजह से देखिए पानी कितना छोड़ देते हैं ये। सो, सोयाबीन को भिगो दिया था, इनको नचोड़ के फिर इनको भी फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा टाइम लगा था, ज़्यादा नहीं। उधर मैंने मिर्ची, प्याज, शिमला मिर्ची, एक शिमला मिर्च मेरी रखी हुई थी, उसको मैंने काट लिया। सोयाबीन खूब अच्छे से पानी बिल्कुल निकल जाए उस तरीके से मैंने, ये देखिए इस तरीके से रात को दो पैकेट मंगाए थे, एक पैकेट रख लिए, एक पैकेट के अभी कर लेंगे, एक पैकेट को छोड़ देंगे। आ, इसके लिए मैंने छोड़ दिया था। ये देखिए थोड़ा सा बचा था अरारोट, वो भी डाल दिया, थोड़ा सा और होता तो चलता, पर ठीक है इतना ही काफ़ी है, कौन लेने जाता। पिछली बार मैदा की जगह अरारोट कितना सारा आ गया था, आप लोगों को पता है ना। तो चलिए ये था तैयारी। ये बनेंगे धीमी धीमी आंच पे, धीमी के क्या तेज़ आंच पे ही ये बनाऊंगी। इसको थोड़ा बनने में टाइम लगेगा, आलू फ्राई होने में टाइम लगता है और कच्चे रह जाएं तो कोई मतलब नहीं, करारे करारे से इनको फ्राई करके फिर आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये देखिए आलू फ्राई करके उधर रख दिए मैंने, इसमें शिमला मिर्ची, प्याज, हरी मिर्ची मैंने डाल दी है। इनको थोड़ा कच्चापन निकालेंगे, फिर इसमें मैंने सोयाबीन आलू डाल दिए जो मैंने फ्राई करके रखे हैं। टमाटर सॉस डालूंगी, मिर्ची, नमक डाल के इनको अच्छे से मिक्स करूंगी। और काफ़ी अच्छे चाय वगैरह तो पी ली थी, इसको इस तरीके से किया। अरारोट में ये मिक्स है तो करारे करारे हो गए थे। नमक अपने हिसाब से डाल सकते हैं, नींबू नहीं था, बस नींबू की कमी थी और अमचूर भी नहीं था, तो थोड़ा सा उसके बिना वैसे लगा। मेयोनीज़ भी मेरी थोड़ी सी रह गई थी, क्योंकि मेयोनीज़ से देखिए चार पिज़्ज़ा वाले पराठे बनाए थे मैंने, जो आप लोगों के साथ शेयर किए। एक बार और मैगी बना ली, मतलब अब मेयोनीज़ भी क्या एक डिब्बा मंगाऊंगी, मतलब एक डिब्बा ना काफ़ी टाइम चल जाता है आपका।
तो इसको मिक्स किया, बन के रेडी हो गए, बच्चे भी खुश, ना बाहर जाने का झंझट, ना कुछ, और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप लोग भी ट्राई करना। वैसे मैं आए ना कुछ ना कुछ बनाती रहती हूँ अच्छा लगता है मतलब मुझे कुकिंग करना। ये अलग बात है, चीज़ें नहीं मिल पाती है, नहीं तो मैं आए दिन नई नई डिशें बना बना के रखती रहूँ। इतनी सी ही मैं ये मेयोनीज़ थी जो मैंने डाल दी, मंगाऊँगी। इसको अच्छे से दोनों चम्मचों से मैंने मिक्स किया। ये देखिए, इसको बनने देते हैं। और ना इसको बनने में टाइम नहीं लगता, बस फ्राई करने में जो टाइम लगता है वही लगता है, उसके अलावा नहीं। ऊपर से एक टमाटर सॉस का पैकेट बचाया था, ऊपर से डाल दिया, अच्छा लग रहा था।
तो सबको नाश्ता वास्ता सब दे दिया, ये तो लेट भी गए हैं, ग्यारह, साढ़े ग्यारह बज गए, ये देखिए। ये लेट गए, बच्चे धूप में खेल रहे हैं, मुझे बर्तन धोने हैं। तो मैं वीडियो को एंड करती हूँ। काफ़ी अच्छे से धूप निकली है। वंशु, छत पे हो, गंदी मत गंदी मत होना। और आज कचरे की गाड़ी नहीं आई, मेरा डस्टबिन भर गया, इसको दबाना है नीचे। चल मैंने बोला वीडियो को एंड कर देती हूँ, उसके बाद मैं कुछ करूँगी, वीडियो डालना भी है, बर्तन है कुछ कुछ। अभी सर्दी में फ़ायदा है दवाई, रात को ना मैंने दवाई खा ली थी और सब्जी जो बनाई थी रात को वो थोड़ी सी रखी है, तो अभी मुझे सब्जी, ये देखिए कलर कितना अच्छा है, बनी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, सबने खाई बनाई, कितनी सारी तरीकी बनाई थी। सोयाबीन आलू अच्छे बनते हैं, सभी को पता है, टमाटर हो आलू है, सोयाबीन आलू है, हमारे घर में तो सभी को पसंद है, खुशी खुशी खा लेते हैं, मतलब तरी वाली चीज़ें खुशी खुशी खा लेते हैं। चलो मेरा झाड़ू वाड़ू लग गया है, बर्तन वर्तन बस धोने हैं। वीडियो को एंड करती हूँ, नेक्स्ट वीडियो मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।